दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Study with Gyan Prakash में। इस वीडियो में हम लोग बेसिक एलजेब्रा के अंतर्गत set theory के बारे में स्टडी करेंगे। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आपने अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिए ताकि एलटी ग्रेड परीक्षा के अंतर्गत पूरी प्रिपरेशन आप कर सकें, हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। खासतौर से मैथमेटिक्स का पूरा सिलेबस इसमें कवर करवाया जाएगा। शुरू करते हैं set theory के बारे में। हिंदी में इसे कहते हैं समुच्चय। समुच्चय क्या होता है? अगर इसको डिफाइन करें तो हिंदी में कह सकते हैं कि वस्तुओं के सुपरिभाषित संग्रह को समुच्चय कहते हैं। ठीक है, तो यानी कि आपके आसपास जितनी भी वस्तुएं होती हैं अगर उन्हें एक व्यवस्थित क्रम में हम संग्रहित कर लें तो उसे आप एक सेट कहते हैं, एक समुच्चय कह सकते हैं। ठीक है, अब देखो इसमें कुछ बहुत ही बेसिक चीज़ों को जान लेना बहुत ज़रूरी होता है। सेट को डिनोट करते हैं कैपिटल लेटर से, जैसे कि set A, set B, set C, ठीक है, ई टी सी। और जो इसके एलिमेंट होते हैं उन्हें स्मॉल लेटर से डिनोट किया कर सकते हैं आप, जैसे कि ए, बी, सी और डी। ठीक है, अब मान लीजिए यक्स एक एलिमेंट है जो कि सेट ए में बिलोंग करता है, तो X is belong to set A denoted by this, इस तरीके से आप इसे डिनोट कर सकते हैं। और अगर आप एक्स एक एलिमेंट है जो कि ए में, सेट ए में बिलोंग नहीं करता है, सेट ए में नहीं है, तो उसे आप इस तरीके से डिनोट कर सकते हैं और इसे रीड करते हैं X is not belongs to set A. तो इस तरीके से समुच्चय को डिनोट किया जाता है। अब बात करते हैं समुच्चय के प्रकार के, यानी कि समुच्चय कितने प्रकार के हो सकते हैं, टाइप्स ऑफ SETs. सबसे पहले बात करेंगे रिक्त समुच्चय यानी कि नल सेट के बारे में। तो वह समुच्चय जिसमें कोई भी अवयव न हो उसे रिक्त समुच्चय कहते हैं, यानी कि इसमें कोई भी एलिमेंट होता ही नहीं है। डिनोट करते हैं इसे मिडिल, जो मीडियम ब्रैकेट होता है उससे या फिर फाई से। अगला जो समुच्चय है उसे कहते हैं एकल समुच्चय, जैसा कि नाम से ही स्पष्ट है, सिंगलेटन सेट, यानी कि इसमें जो एलिमेंट होते हैं उनकी संख्या सिर्फ एक होती है। ठीक है, तो अगर कोई भी ऐसा सेट है जिसमें जो एलिमेंट है उनकी संख्या सिर्फ एक है तो उसे आप सिंगलेटन सेट कह सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर कुछ और भी इंपॉर्टेंट है, परिमित और अपरिमित समुच्चय, यानी कि finite set and infinite set. Finite set किसे कहते हैं? अब मान लीजिए किसी कक्षा में बच्चों की संख्या के बारे में हम बात करें, उनका एक सेट बनाएं, तो ये सेट, क्योंकि जो कक्षा में बच्चे होंगे उनकी संख्या लिमिटेड होगी, उनको आप गिन सकते हैं, तो उसे आप एक फाइनाइट सेट कह सकते हैं। तो ऐसा सेट जिसमें एलिमेंट्स जो हैं वो लिमिटेड हों उसे आप फाइनाइट सेट कहते हैं। और ऐसा सेट जिसमें जो एलिमेंट हो उनको काउंट न किया जा सके, यानी कि वो काउंटलेस हो। तो अगर ऐसे भी किसी भी वस्तु का एक सेट बनाएं आप, सपोज करिए कि आकाश में तारों की संख्या के बारे में अगर आप बात करें तो यहाँ पर x बिलोंग्स टू ए और x क्या है, आकाश में तारों की संख्या।
तो आकाश में तारों की संख्या को गिना नहीं जा सकता। तो इस तरीके से जो भी सेट बनेगा उसे आप कह सकते हैं अपरिमित समुच्चय या फिर इनफाइनाइट सेट। अगला है उपसमुच्चय। मान लीजिए दो सेट हैं, एक है सेट ए, दूसरा है सेट बी। सेट ए में जो है एलिमेंट हैं ए, बी, सी और डी। सेट बी में भी इतने ही एलिमेंट हैं, ए, बी, सी और डी। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि दोनों ही सेट आपस में बराबर हैं, यानी कि जितने एलिमेंट ए में हैं उतने ही एलिमेंट बी में हैं। तो इसे आप कह सकते हैं कि A is the subset of B या फिर B is the subset of A. दोनों तरीकों से इसे डिनोट किया जा सकता है। सबसेट को डिनोट करते हैं इस तरीके से, ठीक है। अब देखो यहाँ पे एक अलग प्रकार का और भी सेट होता है, इसको कहते हैं प्रॉपर सबसेट। मान लो कोई सबसेट है ए, उसमें जो एलिमेंट है ए है, बी है और सी है, और एक जो है सेट है बी जिसमें जो एलिमेंट है वो है ए बी सी डी ई, मान लिया। यहाँ पर A is not equal to B, क्योंकि ए में जो एलिमेंट है वो बी में है तो सही, लेकिन बी में एलिमेंट की संख्या ए से अधिक है। कुछ एलिमेंट ऐसे हैं जो कि ए में नहीं है, इसलिए हम इसे ए जो है बी के बराबर नहीं है, A is not equal to B. तो अगर कोई ऐसा सेट बनता है तो इसे कहा जाता है प्रॉपर सबसेट। यहाँ पर ए जो है वो प्रॉपर सबसेट है बी का, ठीक है। अब यहाँ पे जो आपने देखा था सबसेट में क्या करते हैं कि ए ई सबसेट लिखते हैं तो नीचे बराबर के निशान लगा देते हैं, लेकिन प्रॉपर सबसेट में ये वाला जो साइन होता है इसको हम नहीं लगाते हैं। और इसको पढ़ते क्या है, A is the proper subset of B या A is proper subset of B, ठीक है। अधिसमुच्चय यानी कि सुपर सेट किसे कहते हैं, तो मान लीजिए कि सेट ए सेट बी का सबसेट है। अब मान लो कि एक सेट है ए और एक सेट है बी, और ए में जो एलिमेंट है उनकी उनके वो है ए बी सी डी, ठीक है। और बी में जो एलिमेंट है वो है A B C D E F G, जो भी। तो यहाँ पर आप दो चीज़ें देख पा रहे होंगे, ए के जितने भी एलिमेंट हैं वो बी में हैं, लेकिन बी के बहुत सारे एलिमेंट ऐसे हैं जो ए में नहीं है। पहली बात यह कि ए बी के बराबर नहीं है, तो यहाँ पर A is the proper subset of B आप कह सकते हो, लेकिन बी जो है ये ए का सुपर सेट कहा जाएगा, ठीक है। तो बी जो होता है ये ए का जो है सुपर सेट कहा जाता है, और सुपर सेट को डिनोट करते हैं कैसे, यहाँ पे डिनोट करेंगे आप B is superset of A, यानी कि बी के बहुत सारे एलिमेंट ऐसे हैं जो कि ए में नहीं है। सिंपली अगर इसे समझना चाहो तो ऐसे भी समझ सकते हो कि बी जो होता है वो बड़ा होता है, ए जो है वो छोटा सबसेट होता है, छोटा सेट होता है, और बी जो होता है वो बड़ा होता है। तो जो बड़ा होता है वो हो जाता है सुपर सेट, ठीक है। यहाँ पर बी जो होगा वो हो गया आपका सुपर सेट। अब देखो एक होता है पावर सेट, जिसको कहते हैं आप घात समुच्चय। मान लीजिए एक सेट है ए, इसमें एलिमेंट हैं ए बी सी डी, ठीक है। तो इसको आप अलग-अलग जो इसके सबसेट बनेंगे कौन-कौन से बन सकते हैं, एक तो ये बन सकता है आपका सबसेट ए, दूसरा सबसेट बन सकता है जिसमें दूसरा एलिमेंट हो, तीसरा बन सकता है जिसमें तीसरा एलिमेंट हो, चौथा बन सकता है जिसमें चौथा एलिमेंट हो। इसके अलावा ए बी करके भी सबसेट बनाए जा, जा सकते हैं, बी सी करके भी सबसेट बन सकता है, और सी डी के भी सबसेट बन सकता है। यहाँ पे देखिए अगर आप तो ए और डी भी एक सबसेट है, यानी कि ए जो एक सेट था उसके जितने भी सबसेट आप बना सकते हैं उनको कहा जाता है पावर सेट ऑफ ए, ठीक है। और इसे डिनोट करते हैं पी ए के द्वारा, P A power set of A. तो किसी, किसी सेट ए के सभी जो सबसेट होते हैं उनका जो समुच्चय बनता है उसे कहा जाता है पावर सेट, और डिनोट करते हैं इसे कैसे, पी ए से। अब कुछ बेसिक संक्रियाओं के बारे में बात कर लेते हैं, यानी कि operation on set, union of set. अब मान लीजिए आपके पास एक सेट है ए जिसमें एलिमेंट हैं ए बी सी और डी। दूसरा सेट है बी, इसमें एलिमेंट है आपके पास डी ई एफ और जी। तो आप देख रहे हैं कि ए और बी में कुछ एलिमेंट कॉमन है, यहाँ पे डी दोनों में बिलोंग करता है, लेकिन बहुत सारे एलिमेंट ऐसे हैं जैसे मान लीजिए ए बी सी जो कि बी में नहीं है, बी के कुछ एलिमेंट यानी कि ई एफ जी ये ए में नहीं है। तो अगर हम इसे ए इंटरसेक्शन यूनियन, इसे आप यूनियन के रूप में पढ़ते हैं, ए यूनियन बी को डिफाइन करें तो यहाँ पे आप लिख सकते हैं A B C D, A B C D, ठीक है। और इसके बाद जो बचे हुए एलिमेंट यहाँ पे हैं ई एफ और जी, यानी कि जो कॉमन एलिमेंट है उसको भी, जो बचे हुए हैं वो भी, सब कुछ लेके जो हम एक बनाते हैं नया जो सेट, उसे कहते हैं आप दो SETs का यूनियन। तो इसे यूनियन ऑफ सेट के रूप में जाना जाता है, ठीक है। अब बात करते हैं intersection of set. Intersection of set में इसको डिनोट करते हैं ए इंटरसेक्शन बी। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हो कि कॉमन फैक्टर कौन सा है इसमें, डी दोनों में कॉमन है। तो अगर हम ए इंटरसेक्शन बी निकालें तो इसमें सिर्फ डी ही लिखा जाएगा, ठीक है। बाकी जो चीज़ें हैं दोनों में कॉमन नहीं है, इसलिए इंटरसेक्शन में ये शामिल नहीं होंगी। अब देखो एक होता है डिफरेंसेस ऑफ सेट, यानी कि सेट का जो अंतर होता है उसको कैसे निकालते हैं। इसको डिनोट करते हैं ए माइनस बी से।
तो ए के वो एलिमेंट जो कि बी में नहीं है उनका जो एक सेट बनाएंगे आप। अब आप देखो कि ए के कौन से एलिमेंट ऐसे हैं जो बी में नहीं है, तो ए बी सी डी और D E F G, A में जो है ए बी सी ऐसे एलिमेंट हैं जो कि बी सेट में नहीं है, तो इसे आप लिख सकते हैं इस तरीके से, ठीक है। और अगर इसे आप बी डिफरेंस ए के रूप में लिखें तो आपको लिखना होगा बी के ऐसे जो है एलिमेंट जो कि ए में नहीं है, तो यहाँ पर ई एफ और जी जो हैं ऐसे एलिमेंट हैं बी के जो कि ए में नहीं है, तो इसको डिफरेंस के रूप में यहाँ पे डिनोट किया जाता है। Symmetric difference of sets, symmetric difference क्या होता है? सिमेट्रिक डिफरेंस का मतलब यहाँ पे ये होता है कि जैसे कि दो सेट मैंने आप, आपको यहाँ पे बताए थे, सेट ए है और सेट बी है, तो आपने निकाला था ए माइनस बी, यानी कि ए के ऐसे एलिमेंट जो कि बी में नहीं है, बी माइनस ए निकाला, इसको पढ़ते हैं आप बी डिफरेंस ए, तो बी के ऐसे एलिमेंट जो कि ए में नहीं है, ठीक है। तो उसके बाद यहाँ पे एक जो है ऐसा सेट बनाइए कि इसको डिनोट कीजिए आप किससे, इसको डिनोट करेंगे आप ए डेल्टा बी से, ठीक है। और इसमें क्या करेंगे आप, ए माइनस बी के जो एलिमेंट हैं उसका और बी माइनस ए के जो एलिमेंट हैं उसका यूनियन बना देंगे, तो ए डेल्टा बी यानी कि सिमेट्रिक डिफरेंस आपको ज्ञात हो जाएगा। अगर इस हिसाब से यहाँ पे देखें तो ए बी सी और E F G, D common है उसको छोड़ देंगे, तो यहाँ पे ए डेल्टा बी में जो एलिमेंट होंगे वो क्या होंगे, ए बी सी डी दोनों में कॉमन है उसको छोड़ देंगे, और ई एफ और जी, इसे आप ए डेल्टा बी या सिमेट्रिक डिफरेंस ऑफ सेट के रूप में जानते हैं, डिनोट कर सकते हैं। Complement of sets, complement of sets क्या होता है? मान लीजिए आपके पास एक सेट है ए, ठीक है, और इसमें आपने कुछ संख्याएं ले ली हैं, वन टू थ्री फोर ले लिया आपने। तो आप जानते हो कि बहुत सारी ऐसी संख्याएं हैं जो कि इस सेट में नहीं है। फोर के बाद इनफाइनाइट नंबर ऑफ, अ, जो नंबर्स हैं वो इस सेट में नहीं है। तो अगर आप उसको यूनिवर्सल सेट माने, यूनिवर्सल सेट ऑफ नंबर्स, तो उसमें वन टू लेके इनफाइनाइट तक नंबर आज, आज मतलब आएंगे। आप जानते हैं कि कोई भी अंतिम जो है पॉजिटिव नंबर नहीं होता है, तो इसलिए हमको यहाँ पे इनफाइनाइट से डिनोट करेंगे। तो A complement of set A, इसको डिनोट करते हैं ए डैश से। इसमें वो सारे एलिमेंट आ जाएंगे जो सेट ए के अलावा यूनिवर्सल सेट में बिलोंग करते हैं, यानी कि पाँच से लेके इनफाइनाइट तक के जितने भी नंबर होंगे वो ए डैश में आ जाएंगे। इसको कहते हैं क्या आप, इसे कहते हैं आप, कॉम्प्लीमेंट ऑफ सेट। यानी कि यदि ए एक समुच्चय है तो समष्टि समुच्चय, इसको हिंदी में कहते हैं समष्टि समुच्चय। समष्टि समुच्चय के उन अवयवों का एक समुच्चय जो समुच्चय ए में नहीं है, ए का पूरक समुच्चय भी कहलाता है।
इसे ए डैश या ए से निरूपित करते हैं। अब यहाँ पे अगर डिनोट करना हो इसे तो कैसे करोगे आप, इसको लिख सकते हो आप A dash is equal to X such that X belongs to U, X belongs to U universal set, but X does not belong to A. तो इस तरीके से आप इसे डिनोट कर सकते हैं कॉम्प्लीमेंट्स ऑफ SETs को, ठीक है। अब आते हैं डिसजॉइंट SETs पे। इसको हिंदी में कहते हैं विसंगित। विसंगित का मतलब ये होता है कि दो ऐसे सेट हों, मान लो एक सेट है यहाँ पे, इसमें हम ले लेते हैं वन टू थ्री और सेट बी में ले लेते हैं फोर फाइव सिक्स, ठीक है। अब हम अगर ए इंटरसेक्शन बी निकालें तो आपको यहाँ पे कुछ भी प्राप्त नहीं होता है, यानी कि A intersection B equal to five, null set आपको प्राप्त होता है। तो अगर दो SETs का इंटरसेक्शन एक नल सेट हो तो उसे डिसजॉइंट सेट यानी कि विसंगित SETs भी आप कह सकते हैं। अब एक न्यूमेरिकल है, इसको भी देख लीजिए। माना यक्स के subset A and B, A और बी इस प्रकार से हैं, ठीक है, कि ए जो है वो बी का उपसमुच्चय नहीं है। अब ए जो है वो बी का उपसमुच्चय नहीं है, डिनोट करेंगे इसको ऐसे। तब ये चार कंडीशंस दी गई हैं और इन कंडीशंस में से आपको सही का पता लगाना है। तो कुछ चीज़ें और भी यहाँ पे समझने लायक हैं, जैसे कि चूंकि बी का उपसमुच्चय ए नहीं है, ठीक है, बात वही है, ए जो है बी का उपसमुच्चय नहीं है या बी का उपसमुच्चय ए नहीं है, denoted by this. Therefore A के कुछ अवयव बी के अवयव में नहीं होंगे। इसका यही मतलब होता है कि ए के कुछ अवयव बी के अवयव में नहीं होंगे, जैसे कि ए बी सी हो गया और डी हो गया, ये आपका सेट ए हो गया और ये आपका सेट बी हो गया, जिसमें आप देख रहे हो कि बी सी डी एफ हो गया, ठीक है। तो ए का कुछ अवयव ऐसे हैं जो कि बी में नहीं है, इसलिए ये अवयव बी डैश के अवयव होंगे, यानी कि जो यूनिवर्सल सेट है इसका कॉम्प्लीमेंट्री सेट जिसे कहते हैं आप, उसमें होगा। इसलिए ए और बी के जो पूरक समुच्चय होंगे वो सदैव विसंगित नहीं होंगे, ठीक है। तो यानी कि ए डैश और बी डैश के जो समुच्चय बनेंगे वो सदैव विसंगित समुच्चय नहीं है, ठीक है। यहाँ पर ऑप्शन डी इस तरीके से सही होगा। तो फ्रेंड्स आगे के जो वीडियोस होंगे उसमें हम लोग कुछ मॉडल पेपर को भी लेकर डिस्कस करेंगे और साथ ही साथ बहुत सारी चीज़ों के बारे में भी। थियोरी को समझना बहुत ज़रूरी था, ये जो है क्लास थियोरी के बारे में भी थी और इसमें कुछ इंपॉर्टेंट, देखिए जो set theory होती है इसमें जो है बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती है जिसको थियोरी में अगर आप नहीं समझ पाओगे तो मेरे न्यूमेरिकल को सॉल्व नहीं कर पाओगे। आगे के जो वीडियोज़ होंगे उसमें न्यूमेरिकल के बेस पे भी होगा, एक्सप्लेनेशन भी होगा, रूल्स भी होंगे, सारी चीज़ें हम लोग डिस्क्राइब करेंगे।
तो बने रहिए हमारे साथ। आज का वीडियो यहीं पे समाप्त होता है। अगर इस वीडियो का आपको पीडीएफ चाहिए तो आप इसे टेलीग्राम लिंक से ले सकते हैं। हमारा Telegram channel है जिसका नाम है Study with Gyan Prakash. टेलीग्राम क्या होता है इसके बारे में आपको पता है। व्हाट्सएप की तरह एक ऐप है जिसको आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। एक रिक्वेस्ट है आप सभी से कि हमारे फेसबुक पेज को ज़रूर से ज़रूर लाइक कर लीजिए। एड्रेस है W W W dot Facebook dot com slash study with Gyan Prakash, ठीक है, इसको जरूर लाइक कर लेना। यहाँ पर आपको बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें मिल जाती हैं। ट्विटर पर अगर आप हमें फॉलो करना चाहते हैं तो हमारे ट्विटर हैंडल का नाम है at the rate study with Gyan, ठीक है। तो थैंक्स फॉर वाचिंग फ्रेंड्स, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। आगे दीजिए इस बार। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत। हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा ताकि अगला जब वीडियो अपलोड हो तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके।